कि नमस्कार साथियों पॉली टेक्निक बाड़ साला यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है इलेक्ट्रिकल मसीन फर्स्ट में जो की थर्ड समेस्टर का सब्जेक्ट है उसमें डीसी मसीन आपको पढ़ा जा रहा है करेक्ट्रिस्टिक आपको पढ़ा दिया गया आज इस्टार पढ़ा जाए गया इस्टार आज खतम हो जाएगा ठीक है तो इस्टार में डीसी मसीन में stator की जरूवत क्यों पड़ी? DC मशीन में stator की जरूवत इसले पड़ी क्योंकि starting condition में DC मशीन में हमारा जो starting current होता है बहुत ही ज़्यादा होता है लगबग 5-7 गुना current होता है आप full load current full load current का 5-7 गुना running condition के मैं बात नहीं कर रहा हूं at starting condition में पान से साथ गुना करेंट होती है, कारण क्या है, कि just at the point of start, DC motor के starting condition में, ठीक है, starting condition में जब उसे supply दे दिया जाता है, तो तुरन तो वो start नहीं होता है, थोड़ा उसको time लगता है, तो उस समय उसकी speed 0 होती है, तो बैकी MF0 होने की वज़े से जो है, उसमें जितना supply voltage दिया जाता है, वो किस में convert हो जाता है, current में convert हो जाता है, जो कि full load current का वो 5 से 7 गुना starting current होता है, ठीक है, तो इस current की वज़े से हमारी जो motor की winding है, इंसुलेशन वगेरा सब क्या हो जाएगा, जल जाएगा, ठीक है, तो इसलिए हम starter का प्रियोग करते हैं, तो starter का प्रियोग करने से क्या होता है, कि starting current को क्या करता है, limit करता है, ठीक है, तो स्टार्टिंग करेंट को लिमिट करने के लिए हम क्या करते हैं स्टार्टिंग करेंट को लिमिट करने के लिए हम स्टार्टर का प्रयोग करते हैं हम स्टार्टर का प्रयोग मोटर को स्टार्ट करने के लिए नहीं करते हैं स्टार्टिंग करेंट को लिमिट करने के लिए किया जाता है समझ मैं ऐसा नहीं कि हमें जरुवत पड़ जाई कि हां हम बिने स्टार्टर के मोटर चला ही नहीं पाएंगे तो स्टार्टर हम केवल केवल और केवल इसलिए यह उच करते हैं ताकि स्टार्टिंग करेंट को लि का प्रियोग अब जैसे देखिए कैसे स्टाटर का प्रियोग हमें क्यों करना ज़रूरी है आपको पता है कि Stream today of the water andstone Почему यहीदर अप्सिंफ्स्ट्ये होता है होता है कि नहीं बाकि सब को थे कांस्टेन्ट मान ले अगर तो हमें पता है कि की इच्पशने कन्डी कर थे मिन wedब कर्ow गया कि नहीं तो फैट्टि क्या है थीख तो सोचिए फस्टंव सब कर्षब इस्टार्टिंग कंडिशन में स्टार्टिंग कंडिशन में होता क्या है इस्टार्टिंग कंडिशन में इवी बराबर क्या होगा यह स्टार्टिंग कंडिशन जस्ट एड़ पॉइंट आफ इस्टार्ट यहां पर लिखेंगे कि जस्ट एड़ दी पॉइंट आफ इस्टार ब्रूम होता है आई एंटू आरे प्लस क्या होगा इब होगा तो अब यहांसे अगर आर्मेचर करण्ट निकालेंगे तो आईए बराबर माइनेस क्या होगा इबी होगा बटे क्या होगा आरे होगा समझ में आजा अब यहां से ध्यान से देखिए इबी कमान हमारा क्या है जीरो है वी माइनस जीरो बटे क्या है आरे है तो आये बराबर क्या होगा आये बराबर वी अपान क्या है आरे आरे कमान लगभग आरे कमान लगभग क्या होता है एक होता है लेस दैन वन होता है आप सोचिए लेस दैन वन होता है तो मैं वन ही मान के चल लहा हूं तो आप सोचिए कि यहां पर अगर आये बराबर क्या हो जाए वी अपान क्या है आरे है तो इसी को हम वी लिख सकते हैं कि इसका माल हम माल लीजिए आर बराबर लगभग हम क्या मान के चलते हैं एक माल के चलते हैं पो आइए बराबर क्या ओजाएगा वी है तो अगर डीरों को हमारी डीरी मोटर कितने रेटिंग का है 400 직EM का है 400 डिसी मोतर समझ में आज तो 400 बोल्टेज का इसके तो 400 हो जाएगा शैब कि नहीं तो आई यह बरावर यह एंप्यर में कन्वर्ट हो गया कि नहीं तो कहने के मतलब क्या एध पो एट स्टार्टिंग एट स्टार्टिंग इसा कभ आらいए कि वो start अब कंडियों में आ proved आद सब्सक्रा नहीं दिया है तो सिंपल से बात है अगर आईए वराबर आपका क्या है वी है वोल्टेज रेटिंग मोटर की कितनी है इस टेंग मतलब 400 बोल्ट मोटर हमारी क्या होगी आप यहां पर चार सो लिग देंगे जब चार सो लिख देंगे तो यह तो यह सब्सक्राइब करने के लिए हम स्टार्टर का प्रियोग करना बहुत ही ज्यादा क्या है जरूरी है अगर स्टार्टिंग करेंट हमारी कम होती स्टार्टिंग करेंट को लिमिट करने के लिए हम इसके इसको बाद में बताएंगे था है अ DC motor में starting current, starting current, 5 से 7 गुना, starting current, full load, current का, पांच से, साथ गुना, current होती है, फुल लोड करेंट का कितना होता है, पांच से 7 गुना, अगर फुल लोड करेंट हमार माल लिजे 20 एंपियर है, तो 7 गुना इसका कितना होगा, साथ दूनी चवदा, 140 एंपियर स्टार्टिंग करेंट फुलो करेंगी, जो कि वेरी डेंजरस है, जो मोटर झेली नहीं पाएगी, ठीक है, और यही चीज क्या होता है, इंडक्षन मोटर में भी होता है, थिरी फेज इंडक्षन मोटर में भी अगर आप देखेंगे ना, तो 5 से 7 गुना, यहाँ पर लिखा दे रहे हैं, कि इंडक्षन मोटर, इंडक्षन मोटर, थिरी फेज इंड़क्शन मोटर में भी स्टार्टिंग करेंट पांच से स्टार्टिंग करेंट फुल लोड करेंट का फुल लोड करेंट का पांच से साथ गुना पांच से साथ गुना होती है कितना होता है पांच से साथ गुना होता है अब देखें ट्रांस्फार्मर में अगर देखें ट्रांस्फार्मर रहला कि हमको DC मसीन का पढ़ना लेकिन आप यहां पर सारी चीजे लिख दीजह कि ट्रांस्फार्मर में walking गैङन नोड करेंट आकग सकता श्रछी एग alarm में 1 लोड करेंट तो करेंट ँर्च है कि पुल में दॉल लोड 5% होती है 2% से कितना होता है 5% होता है और अगर मैं इंडेक्शन मोटर की बात करूं इंडेक्शन मोटर में 30-40% होता है यहां पर यहां पर अगर परसेंटेज में लिखना चाहेंगे कि 30-40% हाफ फुल लोड करेंट 30% से 40% हाफ फुल लोड करेंट फुल लोड करेंट ठीक है तो यह पॉइंट लिखना आपके लिए क्या था जरो सब्सक्राइब करेंट करेंट होता है यह फिर आप उसी को नो लोड करेंट के नाम से विक्या करते हैं जानते हैं लेकिन डीसी मोटर में आप उसे स्टार्टिंग करेंट ही कहेंगे ठीक है क्योंकि कुछ मोटर होती है जो नो लोड पर स्टार्ट की जाती है अधिया आफिस्टार्ट अधिया इस्टार्टर की जरूरत क्यों पड़ें इस्टार्टर की जरूरत क्यों पड़ें ठीक है अब यहां पर हम आपको बताएंगे इस्टार्टर की जरूरत क्यों पड़ें तो आप लिखिया इस्टार्टर की जरूरत क्यों पड़ें कि जब डीसी मोटर को इस्टार्ट करने के लिए करने के लिए सप्लाई देते हैं जब डीसी मोटर को इस्टार्ट करने के लिए सप्लाई देते हैं तो ठीक ठीक स्टार्टिंग के समय देते हैं तो जस्ट एट दी पॉइंट आफ इस्टार्ट स्टार्ट इस्टार्ट मोटर की स्पेड मोटर की स्पेड यन बराबर जीरो होती है जीरो होती है लेकिन लेकिन सप्लाई मोटर में प्रजेंट होती है लेकिन सप्लाई मोटर में क्या होती है प्रजेंट होती है स्पीड तो जीरू होती है लेकिन सप्लाइ मोटर को मिल रही होती है समझ में उस समय के बात कर रहा है तो अब यहां पे इबी बराबर आपका होता है यन पी फाई जेड अपान सिक्स्टी एक अनुसार के अनुसार अनुसार इबी बराबर के इंटुईयन होगा के अनुसार से इबी बराबर क्या हो जाता है जीरो बोल्ट हो जाता है जीरो बोल्ट हो जाता है समझ में है इबी इबी का मान क्या हो जाता है जीरो बोल्ट या फिर आप कर सकते हैं कि बैक इमेफ बैक इमेफ का मान मान जीरो हो जाता है समझ में बैक इमेफ का मान क्या हो जाता है जीरो हो जाता है आप फ़ार्मूरा तो आप पड़े हैं कि भाई सीमपल सी बात है कि बहुता है आये वराबर क़्ा होगा 24 ए भी या पान क्या होगा और यह क्या होता है रे इस इंग फानले रहिए समझ है तो और आडरे leaders less than 1 होता है तो by qmf कमान क्या हो जाता है 0 हो जाता है जिससे जिससे i a बराबर v minus e b बटे r a k अनुसार अनुसार आर्मेचर करेंट आर्मेचर करेंट आर्मेचर करेंट आईए बराबर v बटे आरे हो जाता है हो जाता है आरे कमान लगभग एक माना जायतो आरे कमान देखी आरे कमान आरे का मान वैसे तो less than 1 होता है less than 1 होता है हो गया इतना आप लोग लेख लिए होंगे इसको मिटा दे रहे हैं वैसे तो क्या होता है less than 1 होता है लेकिन लेकिन आरे लगभग एक माने तो माने तो आईए बराबर वी अपान आरे से आईए बराबर वी हो जाता है हो जाता है तो आईट स्टार्टिंग स्टार्टिंग के समय स्टार्टिंग के समय समय यदि स्टार्टिंग के समय ठीक है यदि मोटर 400 बोल्ट पर रेटेड है तो इस मोटर में स्टार्टिंग करेंट स्टार्टिंग करेंट 400 A 500 A करेगी समझ में आजा 400 इंपियर फ्लो करेगी जो जो फुल लोड करेंट की पांच से साथ गुनी करेंट होती है समझ में आजा पांच से साथ गुनी करेंट होती है इस करेंट की वज़ा से इस करेंट की वज़ा से वज़ा से आर्मेचर वाइंडिंग वाइंडिंग जल जाएगी जल जाएगी समझ में है आर्मेचर वाइंडिंग क्या हो जाएगी जल जाएगी तो मोटर को स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में जलने से बचाने के लिए, मोटर को स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में जलने से बचाने के लिए, हम स्टार्टिंग का यूज करते हैं। यूज करते हैं, जो स्टार्टिंग करेंट को लिमिट करती है, जो स्टार्टिंग करेंट को क्या करती है, लिमिट करती है, समझ में जो स्टार्टिंग करेंट को क्या करती है, लिमिट करती है, ठीक है? तो स्टार्टर का प्रयोग हम क्यों करते हैं स्टार्टिंग करेंट को लिमिट करने के लिए नहीं मोटर को स्टार्ट करने के लिए हमें स्टार्टर की जरुवत नहीं पड़ी लेकिन हमें स्टार्टर की जरुवत क्यों पड़ी क्यों कि हमें स्टार्टिंग करेंट को क्या क करना है लिमिट करना है ठीक है अब देखिए उसके नीचे थोड़ा साल्व कर लेंगे कल्कुलेशन कर लेंगे sources है जैसे इससे समझना है कि 10 kilowat कि मोटर की बोल्टेज रेटिंग बोल्टेज रेटिंग बोल्टेज रेटिंग 400 बोल्ट है चार सो बोल्ट है तथा और मेचर सरकिट रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस 0.2 ओम है 0.2 ओम है ठीक है तो स्टार्टिंग समय में स्टार्टिंग टाइम में करेंट क्या होगी करेंट क्या होगी समझ जा स्टार्टिंग बोल दे या इस्टेंड इस्टिल बोल दे और करके इस्टेंड इस्टिल इस्टेंड इस्टिल इस्टेंड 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 इस्टिल इस्टेंड इस्टिल इस्टेंड इस्टिल इस्टेंड इस्टेंड इस्टिल इस्टेंड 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 आये इंटू, आरे प्लस क्या होगा, इबी होगा, तो यहां से अगर आये कमान निकालेंगे, तो आये बराबर आपका क्या होगा, वी माइनस, इबी अपान क्या होगा, आरे होगा, तो यहां से आपको पता है कि वी अपान क्या होगा, आरे होगा, आरे कमान कितना है, आपको यहाँ है一 क्य ident Sudbeing c Alger जिते लिखेंगे चार वण बखेंगे एपका दिरुयूपूइंट पपार किटना जाएगा ध्याफ हाँ तो यहां पर क्या है कि सोची 2000 कि मान कितना 2 vibrations 2 kudekar को अब सब्सक्रेट करेंगे शलव करेंगे आप बॉन यह क्या है हमारी स्टार्टिंग करेंट है अगर फुल लोड करेंट आप निकालना चाहते हैं क्या निकालना चाहते हैं फुल लोड करेंट क्या करना चाहते हैं निकालना चाहते हैं ठीक है अगर फुल लोड करेंट निकालेंगे कि मोटर का जो रेटेड करेंट है वो कितना है तो वो चीज भी आप यहां पर क्या कर सकते हैं निकाल सकते हैं जैसे स्टार्टिंझ करेंट आगर मैं स्टार्टिंḥ करेंट की बात करूं तो यहां पर काफी ज्यादा जगा है तो इतना आप लोग है का दैं केश्ट पॉलस डीक्रेंट कईटना आयाَ इस्टार्टिंग करेंट है इस्टार्टिंग करेंटा के च cannabis के थी समझ प्रेज में आगया हो गई कि यह कितनी करेंड हैं अगर हम फुल लोड करेंट निकाले तो फुल लोड करेंट फुल लोड करिंट एक फुलोड करेंट वहён करेंट है जिसод की मोटर की यह मतलब इतनी करेंट को आसानी के साथ मोटर क्ân gap कर सकता है जилось किसी तो अब 10 किलोवाट क्या है आपको पता है कि पावर पी बराबर वी इंटू क्या होता है आई होता है तो पी बराबर आपका कितना दिया है दस किलोवाट दिया है कि नहीं बोल्टेज आपका कितना दिया है 400 तो अब देखते हैं कि करेंट कितनी फ्लो हो रही है तो आई बराबर आपक लखिये बही दस गुड़े 1000 लिखेंगे कि नहीं यहां पर किलो है न तो उसके बाद बोल्टेज कितना है 400 है तो कड़ जाएगा यह भी कड़ जाएगा तो सव तो बटे कितना है तो फूल लोड करेंट मतला फूल लोड करेंट कितना है पचीश एंपियर है आप अब सोचीए और इस्टार्टिंग करेंट कितना है देखे हमारी जो मोटर के rated current है वो 25 एंपर है, maximum motor कितिनी current ले सकती है, 25 एंपर लेकिन अगर उसी मोटर में, starting में 2000 एंपर करेंट अगर flow हो जाएगी, तो क्या हो जाएगा, हमारा motor जल जाएगा, simple सी बात है, तो कितना गुणा है अगर आप देखेंगे तो कितना गुणा है लगबर 5 से 7 गुणा है समझ ए ना देखेंगे तो अगर इसी पचीज में कितने का गुड़ा करेंगे भैं 70 का गुड़ा करेंगे तो 20, 17 कितना होगा 11ence ID 15 6 systems के इतना हो जाएगा eek 75 मतलब बहुत ज्यादा करेंट है एक प्रकार से अगर देखा जाए तो फुल लोड करेंट हमारी इतनी ही क्या करेगी फ्लो करेगी इस रेजिस्टेंस में बहुत कम है वैसे बेसे और मैचर का जो रेजिस्टेंस होता है वह बहुत ही कम होता है तो आपको यहां पर यह देखना है अभी यहां पर जो करेंट आ रही है निकल करके आप देखेंगे कि 25 में कितने का गुड़ा करें कि आपका कि शोकस सो पचीस सठे दो सो फचीस में अगर हम असी का गुड़ा करें ठीक है पचीस में कि अगर असी का गुड़ा करूं कितना जाएगा ऊचीस अठे दो सो कि यह 2000 ayam bilang यह 20कों गुना करन्ट आ रही है कितना रही है अस्अ iemand जर्कि हम ने बोला 5 पांसे साथ गुना तो वैसे तो 507 पांसे साथ गुना होती है लेकिन यहां पर आर्मेचर का रेजिस्टेंस हमने क्या किया है बहुत ही कम लिया है समद में लगभग एक के बराबर रखेंगे तो ऐसी कंडिशन में पांसे साथ गुना आएगा ठीक है तो यह एक एक जामपल था कि स्टार्टिंग कंडिशन में इतनी करेंट फ्लो करेगी जबकि फुल लोड कंडिशन में कितनी करेंट करेगी 25 की करेंट हमारी क्या करेगी फ्लो करेगी ठीक है तो इसलिए हम किसका यूज करते हैं इस्टाइटर का यूज करते हैं ठीक है और अब मैं टाइप आफ इस्टार्टर आपको पढ़ा हूंगा कि टाइप आफ स्टार्टर कितने टाइप के स्टार्टर होते हैं कि अगर में मारकर में जो है इंक डालनों कि अगर में एव ऑड़हर आपको जो है प्कुछ स्टार्टर शुछार्टर राभ टारार्टर कितने बावर्टर कितने इसका कि अगरें टाइप आफ इस्टार्टर तो अगर मैं स्टार्टर की बात करूं तो सबसे पहला है काउंटर येम फिस्टार्टर सबसे पहला इस्टार्टर काउंटर येम फिस्टार्टर समझ मैं है दूसरा इस्टार्टर है टू पॉइंट इस्टार्टर तीसरा है आपका थिरी पॉइंट इस्टार्टर ठीक है और चौथा है आपका चौथा है आपका फोर पॉइंट इस्टार्टर अब यहां पर देखिए थिरी पॉइंट इस्टार्टर जो है हमारा ये संट मोटर के लिए उच्किया जाता है किसके लिए ये संट मोटर के लिए थ्री पॉइंट स्टार्टर हमारा संट एंड कंपाउंड दोनों के लिए यूज किया जाता है यूजड संट एंड कंपाउंड मोटर यूजड संट एंड कंपाउंड मोटर समझ मैं ला और ये किस में किया जाता है ओनली कंपाउंड मोटर में कंपाउंड मोटर में वैसे तो दोनों में यूजड कर सकते हैं तो नीचे दिखाई नहीं दे रहा है तो इसको कहां पर यूजड करते हैं अ अवली कंपाउंड मोटर है तो इसको कहां पर यूजड करते हैं थे पॉइंट स्टार को यूजड संट एंड कंपाउंड दोनों मोटर में लेकिन इस पेसले इसको जो है संट मोटर में यूजड किया दाता है यह चीद्ध्यान दीजेगा समझ भ्याहाँ अगर संट कंपाउंड दोनों लिखा है एक ही आप सन में ठीक है तब तो वह सही होगा लेकिन अगर उसमें संट मोटर सिरीज मोटर कंपाउंड मोटर नन आप देश तो आप क्या मारेंगे संट मोटर मारेंगे समझ में और यह किसमें कंपाउंड मोटर में हलाकि इसमें भी संट मोटर क हम प्रयोग कर सकते हैं लेकिन उली यह इस्पेसली डिजाइन किया गया है कंपाउंड मोटर के लिए और यह सिरीज मोटर में यूज होता है यह सिरीज मोटर में यूज होता है किसमें यूज होता है सिरीज मोटर में यूज होता है ठीक है कि और ये बी सिट्ट मोटर में यूज होता है अगर क dos काुंटर कंपर स्टार की बात करेगा तो वो DC संट मोटर में three point starter की बात करेगा तो DC संट मोटर में अगर compound भी साथ में है तो भी आप टिक करेंगे तो सही हो जाएगा four point starter केवल और केवल compound मोटर में क्या किया जाता है यूज किया जाता है आप संट का भी कर सकते हैं लेकिन इस पेशली यह जो डिजाइन किया गया है ओकेवल और केवल किसके लिए किया गया है compound मोटर के लिए डिजाइन किया गया तो इतने टाइप के starter होते हैं ठीक है है जिस हिसाब से question पूछा जाता है मैं उस हिसाब से आपको यहां पर बता रहा है है तो सबसे पहला इस टाटर है counter यह में फिस्टाटर है यह केवल यह केवल डिसी संट मोटर में यूज किया जाता है किया जाता है समझ में आजा किसमें यूज किया जाता है डिसी संट मोटर में यूज किया जाता है अगर मैं two point starter की बात करूं, यह तो पहला हो गया, दूसरा हो गया, हमें सलेवस के अनुसार three point starter और four point starter पढ़ना है, लेकिन हम यह सारी चीजे भी बता दे रहे हैं आपको, two point starter, two point starter की अगर मैं बात करूं, तो यह दो प्रकार का होता है, यह दो प्रकार का होता है, होता है, समझा ना, पहला, पहला, drum type starter, starter, पहला क्या होता है, drum type starter तथा, तथा, दूसरा, page, plate, type starter, होता है, समझ मैं, यह DC series motor, इसके बारे में हमको ज्यादा पढ़ने की जरूवत नहीं है, हला कि मैं बनवा दूँगा, या DC, series motor में यूज किया जाता है, यूज किया जाता है, starter का figure मैं बाद में बनाऊंगा, और बाद में समझाऊंगा भी, अभी जो कुछ point है, उसको आप लोग लिखिये, ठेक है, यह starter, series motor, की speed को भी control करता है, यह speed को भी control करता है, control करता है, समझ जाया, यह जो हमारा starter है, यह speed को भी क्या करता है, यह हमारा क्या हो गया, two point starter हो गया, क्या हो गया, two point starter हो गया, starter का figure मैं बाद में बना के अच्छे से समझाऊंगा, पहले उसके concept को मैं लिखूंगा, अब आगे आजाते हैं, three point starter, हमें पढ़ना है, three point and four point, three point starter, यह तीसरा number है, ठीक है, अब यह जो हमारा starter है, यह है, sent तथा compound दोनों मोटर में यूज किया जाता है, यूज किया जाता है, अगर option में sent और compound दोनों दिया है, एक ही, एक ही option में, ठीक है, एक ही option का मतलब है कि जैसे three point starter यूज होता है, तो पहला option है, sent motor, sent motor, दूसरा option है, compound motor, तीसरा option है, series, motor, अच्छा उथा option है, cumulative motor, cumulative motor, समझ्या है, तो ऐसे case में केवल आ रहा हो, केवल आप क्या मारेंगे, sent मारेंगे, ठीक है, ऐसे case में, अगर माल लिजिए, इसी option में दिया है, sent motor and compound motor, compound motor, ठीक है, series motor दिया है, फिर compound motor दिया है, compound motor दिया है, और ना ना आप दैवब दिया है, ना आप दैवब, तो ऐसे case में, आप ये वाला option क्या करेंगे, ठीक करेंगे, ठीक है, इसलिए मैंने आपको बता दिया, तो question इस तरीके से पुछे जाते हैं, तो three point starter, केवल और केवल three point starter, sent motor में यूज़ किया जाता है, लेकिन compound में भी उसे use करते हैं, तो option में कैसे आएगा, तो कैसे आप तिक करेंगे, लेकिन four point starter जो होता है, वो केवल और केवल, specially designed किया गया है, वो compound motor के लिए, ठीक है, three point में कुछ कमिया थी, जिसे दूर किया गया है, three point, three point, starter में, कुछ कमिया थी, कमिया थी, three point starter में कुछ कमिया थी, जिसे दूर, जिसे, दूर करके, especially, especially compound, मोटर के लिए, four point starter बनाया गया, four point starter, बनाया गया, बनाया, ठीक है, three point starter में, कुछ कमिया थी, जिसे दूर करके, especially compound, मोटर के लिए, जो है, four point starter क्या किया गया, बनाया गया, तो compound मोटर में, four point starter का हम क्या करते हैं, यूज करते हैं, ठीक है, एक चीज में पढ़ाने से पहले, आपको बता देना चाहता हूँ, कि starter में क्या होता है वास्तों में, अगर मैं note करके आप लिखेंगे, नोट करके लिखेंगे, starter में register होता है, या resistance होता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, resistance होता है, या resistance, resistance, आर मेचर, circuit के series में जूड़ा होता है, series में जूड़ा होता है, है, आर मेचर सर्कृट के series में क्या होता है, जूड़ा होता है, या resistance, या resistance, इस्टार्टिंग में, इस्टार्टिंग में, करेंट को, करेंट को, लिमिट करता है, करेंट को क्या करता है, लिमिट करता है, ठीक है, तो इस्टार्टर क्या करता है, इस्टार्टर, स्टार्टर, केवल, इस्टार्टिंग करेंट को लिमिट करता है, कि स्टार्टिंग करिंट को क्या करता है लिमिट करता है ठीक है यह मोटर को स्टार्ट करने के लिए यूज नहीं किया गाता है यह क्यों स्टार्टिंग करिंट को ही क्या करता है लिमिट करता है यही स्टार्टर का क्या होता है काम होता है ठीक है तो function of starter की मैं बात करूं सबसे पहला निया है किस्टार्टं इस्टार्टर को किसे लिमिट करता है यि स्टार्टीं को क्या करता है मैं दूसराStra पैलोए नौबन की नो बोल्ट है ओग ficar रिलेज है उन jackie के नो बोल्ट क्या है रिलेज्डिलीज क्या कि तीसरा पॉंट क्या है इसके वारें आगे आपको बताएंगे अच्छे तरीखेंश से डिफाइन करेंगे ठीक है पहले लिख लिए ओबर लोड मैज सरॉ ओबर्लोड रिलीज ठीक है और उसके बाद ओबर्लोड रिलीज का मतलब क्या है ओबर्लोड कंडिशन में यह भी प्रोटक्शन करता है सप्लाई को कट कर देता है यह भी काम होता है स्टाटर का समझ में यह भी काम हमारा किसका होता है स्टाटर का होता है नो बोल्ड की कंडि फेल्ड फेलर प्रोटेक्शन फेल्ड फेलर प्रोटेक्शन मतलब फेल्ड के फेल होने से भी क्या करता है बचाता है फेल्ड फेल हो जाएगा तो डेंजरेसली हाई स्पीड हो जाएगी क्योंकि फ्लक्स जीरो हो जाएगा तो उससे भी प्रोटेक्शन ये इस्टैंटर हमारा क्या करता है प्रोईड करता है ठीक है तो यह तो फंख्षन हो गया यह हमारा क्या हो गया फंख्षन हो गया और बाकी का टापिक जो है अगले लेक्चर में आपको क्या करेंगे बढ़ाएंगे अज Driving तक आप यही भरोसा है कि आप लोग करेंगे, सेयर करेंगे, कमेंट करेंगे, सारी चीजे करेंगे, लेकिन कमेंट करिए तो गलत तरीके से कमेंट न करिए, कल की लेक्चर में हमने एक लड़की का कमेंट देखा है, ठीक है, अब हमारे सामने होते तो मैं उनको बताता कि, वैसे तो ज माइन क्लास चल लहा है तो आप लोग ज्यादा ज्यादा वीडियो को सेर कीजिए कोछिज कीजिए फालतु के कमेंट कीजिए पढ़ाई से रिलेटेट कीजिए ठीक है